Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना 100 days of deep learning playlist continue करने वाले हैं। सो, अभी तक का प्रोग्रेस मैं आपको बता देता हूँ। हम ट्रांसफॉर्मर्स आर्किटेक्चर पढ़ रहे हैं और हम उसके बिल्कुल मिडवे पॉइंट पे हैं। इसका मतलब ये है कि हमने एनकोडर का आर्किटेक्चर पूरी तरीके से समझ लिया है। Now we are moving forward to the decoder architecture and decoder architecture में हम लोग आज एक बहुत स्पेसिफिक पार्ट पे जूम इन करने वाले हैं और उस पार्ट का नाम है masked multi head attention. Honestly it's a different flavour of multi-head attention और self attention you can say, but इसमें एक छोटा सा डिटेल है जिसका कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपको होना बहुत ज़रूरी है आगे बढ़ने के पहले। So I am super excited for this video, let's start.
So guys, video start करने के पहले एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं। अभी तक हमने ट्रांसफॉर्मर्स के ऊपर 10 वीडियोस अपलोड किए हैं इस चैनल पे, और इन 10 वीडियोस में क्या हुआ है वो मैं आपको एक बार बताना चाहता हूँ। सो ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर हमने स्टार्ट किया था और मैंने आपको स्टार्ट करते टाइम बताया था कि मेरे दिमाग में ये जो टॉपिक है ट्रांसफॉर्मर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और शायद ये आपको भी पता है, because अभी जो भी आप एआई के फील्ड में एडवांसमेंट्स देख रहे हो, most of them are driven by transformer. अगर आप उसको खोल करके देखोगे तो शायद अंदर ट्रांसफॉर्मर ही यूज़ हो रहा होगा। तो उस सेंस में मेरे दिमाग में इस टॉपिक को बहुत इंपॉर्टेंस मिला हुआ है and that's why I decided कि मैं इसको बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा, भले ही थोड़ा टाइम लगे। सो, हमने क्या किया था, हमने सबसे पहले ये स्टैब्लिश किया था कि ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर को आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो। एक होता है एनकोडर और दूसरा होता है डिकोडर, ठीक है। और हम सबसे पहले एनकोडर पढ़ने निकले थे और मैंने वहाँ पे आपको एक चीज़ और बताई थी कि ये आर्किटेक्चर थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, तो अगर आप सीधे पूरा का पूरा एनकोडर पढ़ने निकलोगे तो हो सकता है कि आपको चीज़ें समझ में ना आए। तो हमने एक ऑल्टरनेट फिलॉसफी यूज़ की पढ़ाई करने की, और वो फिलॉसफी ये थी कि रादर देन पूरी चीज़ एक साथ समझने के, what if हम पहले बिल्डिंग ब्लॉक्स समझें और फिर जब बिल्डिंग ब्लॉक समझ में आ जाए तो फिर पूरी चीज़ समझने को निकले। हमने यही फिलॉसफी यूज़ की। तो हमने इस पूरे 10 वीडियोस की जर्नी में छोटे-छोटे टॉपिक्स कवर किए, जैसे कि Self Attention और Multi-head Attention क्या होता है, पोजिशनल एनकोडिंग क्या होती है और नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, एक्सेट्रा। ये सारी चीज़ें हमने कवर की और जब हमें ये सारी चीज़ें समझ में आ गई, फिर हमने लास्ट वीडियो में पूरा का पूरा एनकोडर का आर्किटेक्चर डिकोड करके समझ लिया। एंड I really hope आपको समझ में भी आया। अब हमारी जो जर्नी है वो 50% कवर हो चुकी है, एनकोडर हमें समझ में आ चुका है और 50% बाकी है।
अब आपको ये बताते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है कि ये जो 50% की जर्नी बाकी है ये थोड़ी और ज़्यादा डिफिकल्ट रहने वाली है, बिकॉज गेस व्हाट, जो ट्रांसफॉर्मर का डिकोडर है वो थोड़ा सा आर्किटेक्चरली स्पीकिंग और डिफिकल्ट है, ठीक है। और वो शायद आपको इस डायग्राम में भी दिखाई दे रहा होगा, देख के भी ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर कुछ ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं। तो what I will do is कि मैं फिर से वही सेम फिलॉसफी फॉलो करूँगा जो मैंने एनकोडर में फॉलो की। What I will do is कि रादर देन सीधे एक वीडियो में डिकोडर पढ़ाने के, मैं आपको छोटे-छोटे वीडियोस में जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं डिकोडर के वो पहले समझाऊंगा, और फिर जब हम वो समझ जाएंगे तो एक सिंगल शॉट वीडियो में मैं आपको पूरा डिकोडर आर्किटेक्चर समझा दूंगा, ठीक है। अब अच्छी बात यह है कि डिकोडर में सब कुछ नया नहीं है, विच मीन्स कि बहुत सारी चीज़ें एनकोडर से रिपीट हुई हैं, तो वो अच्छी बात है। दैट जैसे कि यहाँ पे आपको Multi-head Attention दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे भी आपको पोजिशनल एनकोडिंग दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे भी आपको ऐड एंड नॉर्म लेयर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे भी आपको फीड फॉरवर्ड लेयर दिखाई दे रहा होगा। तो a lot of things are actually repeating, तो वो हमें दोबारा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बट कुछ नई चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होंगी, जैसे कि ये वर्ड मास्क्ड। सो यहाँ पर एक दूसरा flavour of Self Attention use होता है जिसको हम मास्क्ड Self Attention बोलते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ अगर आप नोटिस करो कि यहाँ पे जो अटेंशन यूज हुआ है इसमें एक एरो तो डिकोडर से आ रहा है, बट दो एरोज एनकोडर से आ रहे हैं, तो ये भी एक अलग फ्लेवर ऑफ Self Attention है जिसको हम क्रॉस अटेंशन बोलते हैं। तो यही दो वो मेजर बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं जो हमें समझने पड़ेंगे डिकोडर का आर्किटेक्चर समझने के लिए। तो आज का जो वीडियो है वो मैं पूरा का पूरा डेडिकेट कर रहा हूँ ये मास्क्ड Multi-head Attention समझाने के लिए। एंड ट्रस्ट मी, इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस कॉन्सेप्ट में कोई परेशानी नहीं होगी। मैं आपको एकदम वाई लेवल आंसर्स दूंगा जिससे आपके दिमाग में एक बहुत डीप इंट्यूशन आ जाएगा कि क्यों डिकोडर के अंदर मास्क्ड Self Attention की ज़रूरत पड़ती है, और उसके अलावा व्हाट और हाउ तो हम कवर करेंगे ही। तो I really hope मैंने इस वीडियो का, अ, जो पर्पज़ है वो आपके सामने क्लियर कर दिया है। अब लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अब गाइज मास्क्ड Self Attention समझाने के पहले मैं आपको एक सेंटेंस दिखाना चाहता हूँ। ये सेंटेंस बहुत स्पेशल है। इस सेंटेंस की खासियत क्या है कि अगर आपने ये सेंटेंस समझ लिया अच्छी तरीके से तो फिर आपको मास्क्ड Self Attention भी समझ में आ जाएगा। सेंटेंस क्या है, पढ़ के सुनाता हूँ। The transformer decoder is an autoregressive, या फिर ऐसे बोल सकते हो the transformer decoder is an autoregressive model at inference time and non autoregressive at training time.
अब I know आप क्या बोल रहे होगे, आप बोल रहे होगे कि सर आपने तो मूड ही ख़राब कर दिया, वीडियो की शुरुआत में थोड़ी आसान सी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, आपने तो ये बहुत भारी भरकम सेंटेंस हमारे ऊपर छोड़ दिया। क्या होता है ऑटो रिग्रेसिव, इन्फरेंस क्या होता है, ये सब हमें नहीं पता। तो एक काम करते हैं, पहले ना कुछ जो टर्म्स यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं उनको मैं सिंप्लीफाई करके बताता हूँ, because बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, यहाँ पे एक सिंपल सी बात लिखी हुई है कि जो ट्रांसफॉर्मर्स का डिकोडर होता है वो इन्फरेंस के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव होता है और ट्रेनिंग के टाइम पे नॉन ऑटो रिग्रेसिव होता है। यही सेंटेंस है। अब सबसे पहले एक सिंपल सी चीज़ क्लैरिफाई करना चाहूँगा कि इन्फरेंस क्या होता है। इन्फरेंस का सिंपल मतलब है प्रिडिक्शन। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप ट्रांसफॉर्मर्स को यूज करके प्रिडिक्शन कर रहे होते हो तो उस वक्त ट्रांसफॉर्मर का डिकोडर ऑटो रिग्रेसिव होता है या एक autoregressive मॉडल की तरह बिहेव करता है। और जब ट्रांसफॉर्मर की ट्रेनिंग चल रही होती है तब वो नॉन autoregressive मॉडल की तरह बिहेव करता है। ठीक है, अब आपके दिमाग में बस एक ही डाउट रह गया और वो है कि ऑटो रिग्रेसिव का क्या मतलब है। तो जल्दी से समझते हैं कि autoregressive मॉडल क्या होता है। So autoregressive model actually economics का कॉन्सेप्ट है, और अगर आप बहुत स्ट्रिक्टली Machine Learning के डोमेन में बात करना चाहते हो तो ये टाइम सीरीज से आया है। टाइम सीरीज में बहुत सारे मॉडल्स जो यूज होते हैं वो autoregressive मॉडल्स होते हैं, बट मैं टाइम सीरीज में नहीं घुसना चाहता। मैं आपको Deep Learning के कॉन्टेक्स्ट में समझाना चाहता हूँ कि autoregressive मॉडल का क्या मतलब है। सो, मेरे पास एक सिंपल डेफिनेशन है, मैं उसको यूज करना चाहता हूँ इस पूरी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए। So in the context of Deep Learning, autoregressive models are a class of models that generate data points in a sequence by conditioning each new data point on the previously generated points. Simple शब्दों में ये मतलब हुआ कि मान लो आपने एक Machine Learning मॉडल बनाया जिसका काम था स्टॉक प्रेडिक्शन। हर दिन स्टॉक का क्या वैल्यू है ये प्रेडिक्ट करके देता है हमारा ये Machine Learning मॉडल। तो मान लो इसने वेंसडे को प्रेडिक्ट किया कि स्टॉक का वैल्यू 29 है, थर्सडे को प्रेडिक्ट किया कि स्टॉक का वैल्यू 30 है। अब फ्राइडे को उसको प्रेडिक्ट करना है कि स्टॉक का क्या वैल्यू होना चाहिए। तो एक autoregressive मॉडल क्या करता है कि किसी पर्टिकुलर दिन प्रेडिक्शन करने के लिए वो उसने पिछले दिन क्या प्रेडिक्शन किया है उसकी हेल्प लेता है। इसका मतलब ये हुआ कि फ्राइडे को स्टॉक की वैल्यू क्या होगी वो डिपेंड करेगी कि थर्सडे को स्टॉक की वैल्यू क्या है और वेंसडे को स्टॉक की वैल्यू क्या है, राइट। तो एक बार वापस अगर आप डेफिनेशन में जाओ तो यहाँ पे देखो क्लियरली लिखा हुआ है, Autoregressive models are a class of models that generate data points in a sequence by conditioning each new data point, Friday वाला data point, on previously generated data points, Wednesday और Thursday वाले data point के बेसिस पर। अब ऑनेस्टली अगर मैं आपको एक बात बताऊं, भले ही आपने ये नाम, ये टर्म पहली बार पढ़ा कि ऑटो रिग्रेसिव मॉडल करके कुछ होता है, बट आप ऐसी चीज, ऐसा मॉडल पहले देख चुके हो। Let me take you back to the original encoder decoder architecture जो हमने कुछ वीडियोस पहले पढ़ा था। अगर आपको याद हो, कुछ 10-12 वीडियोस पहले मैंने आपको सबसे बेसिक वाला एनकोडर डिकोडर आर्किटेक्चर पढ़ाया था, जो इल्या सत्स्केवर का जो आर्किटेक्चर था सीक टू सीक नेटवर्क वाला। वहां पे हमने एक बहुत सिंपल एनकोडर डिकोडर पढ़ा था, जहां पर एनकोडर में भी एल एस टी एम यूज होता था और डिकोडर में भी एल एस टी एम यूज होता था, और हमने एक लैंग्वेज ट्रांसलेशन का टास्क यूज किया था, जहां पर आप इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेशन करना चाह रहे थे, और हो क्या रहा था कि आपका इंग्लिश सेंटेंस एनकोडर में जा रहा था, ये एल एस टी एम उसको प्रोसेस कर रहा था और एक कॉन्टेक्स्ट वेक्टर जनरेट कर रहा था, और यही कॉन्टेक्स्ट वेक्टर आप डिकोडर में डाल रहे थे और डिकोडर ये हिंदी ट्रांसलेशन प्रोड्यूस कर रहा था। ये हाई लेवल ओवरव्यू था। बट अगर आपको याद हो, मैंने उसके बाद थोड़ा डीप जा करके भी समझाया था कि ये पूरी चीज़ काम कैसे करती है, और ये रहा उसका डायग्राम। सो अगर मैं थोड़ी देर के लिए विंडो को बड़ा कर दूं तो ये हमारा आर्किटेक्चर है। सो हो क्या रहा है कि हमारे पास ये सेंटेंस है, नाइस टू मीट यू. हम इसको एनकोडर के अंदर भेज रहे हैं one word at a time. सबसे पहले मैंने नाइस भेजा फर्स्ट टाइम स्टेप में, फिर मैंने टू भेजा, फिर मैंने मीट भेजा, फिर मैंने यू भेजा। और एल एस टी एम क्या कर रहा है, एक एक करके उन सबको प्रोसेस करता जा रहा है और एंड में वो ये हिडन स्टेट्स जनरेट कर रहा है, एच टी और सी टी। इनको ही हम कॉन्टेक्स्ट वेक्टर बुला रहे हैं, और इन कॉन्टेक्स्ट वेक्टर में क्या छुपा हुआ है, इस इंग्लिश सेंटेंस का समरी। अब यहां से मेन चीज शुरू होती है। ये आपका डिकोडर पार्ट है। आप इस कॉन्टेक्स्ट वेक्टर को एज इट इज भेज दे रहे हो डिकोडर में, और डिकोडर में साथ ही साथ आप एक और इनपुट दे रहे हो, और वो है ये स्टार्ट का इनपुट। अब उसको ये कॉन्टेक्स्ट वेक्टर मिला which is the summary of your English sentence, और ये स्टार्ट टोकन मिला, और इन दोनों इनपुट्स के बेसिस पे इस एल एस टी एम ने, डिकोडर वाले एल एस टी एम ने ये वर्ड जनरेट किया।
आपसे। अब अगले टाइम स्टेप में क्या होगा कि आप अगला वर्ड जनरेट करना चाहते हो, तो अगला वर्ड जनरेट करने के लिए आप जो मॉडिफाइड हिडन स्टेट है वो भेज रहे हो एज इनपुट, बट साथ ही साथ आप इस आपसे को भी एज इनपुट अगले टाइम स्टेप को दे रहे हो। अब ये अगला टाइम स्टेप इन दोनों को लेकर के मिलकर प्रोड्यूस कर रहा है, फिर ये मिलकर अगले स्टेप के लिए इनपुट बन जा रहा है जिससे अच्छा प्रोड्यूस हो रहा है, फिर ये अच्छा अगले टाइम स्टेप में इनपुट बन जा रहा है जिससे लगा प्रोड्यूस हो रहा है, और फिर लगा अगले टाइम स्टेप के लिए इनपुट बन जा रहा है जिससे ये एंड टोकन प्रोड्यूस हो रहा है, जिससे समझ में आ रहा है कि अब ट्रांसलेशन बंद करो भाई। लेकिन यहाँ पे खास बात यह है नोटिस करने की कि एट एनी टाइम स्टेप आपको अगर आउटपुट बनाना है या प्रिडिक्ट करना है तो वो आउटपुट प्रिडिक्ट करने के प्रोसेस में आपको पिछले टाइम स्टेप पे क्या आउटपुट प्रिडिक्ट हुआ था उसकी भी जरूरत पड़ रही है, और इसलिए आप बुला सकते हो इस मॉडल को as an auto regressive model. तो एनएलपी में ये जो सारे मॉडल्स होते हैं सीक टू सीक मॉडल्स, जैसे कि लैंग्वेज ट्रांसलेशन हुआ या फिर लैंग्वेज मॉडलिंग हुआ जहाँ पे आप सेंटेंस या टेक्स्ट जनरेशन कर रहे हो, वो सारे मॉडल्स एक्चुअली ऑटो रिग्रेसिव होते हैं क्योंकि वो sequentially one step at a time tokens generate करते हैं। सो अगर मैं वापस जाऊं इस सेंटेंस में तो आई रियली होप आपको अब थोड़ा बेटर समझ में आ रहा है ये पूरा का पूरा सेंटेंस कि the transformer decoder is autoregressive at inference time, but it is non autoregressive at training time. ठीक है, एटलीस्ट आपको ये वाला पार्ट समझ में आ रहा है कि प्रिडिक्शन करते टाइम वो ऑटो रिग्रेसिव है, ट्रेनिंग के टाइम पे नॉन ऑटो रिग्रेसिव क्यों है, यही हमारा आज के वीडियो का टॉपिक है। ठीक है, सो आई रियली होप ये पूरा डिस्कशन आपको समझ में आ गया। अब आपके दिमाग में एक छोटा सा क्यूरियोसिटी आ सकता है कि ये जो सारे सीक टू सीक मॉडल्स हैं जो लेट्स से इस तरह के टास्क परफॉर्म करते हैं, जैसे कि लैंग्वेज ट्रांसलेशन का टास्क हुआ या फिर टेक्स्ट जनरेशन का टास्क हुआ या टेक्स्ट समराइजेशन का टास्क हुआ, ये सारे मॉडल्स ऑटो रिग्रेसिव क्यों होते हैं? तो इसका आंसर बहुत सिंपल है। आप एक साथ सारे के सारे वर्ड्स क्यों नहीं प्रोड्यूस कर सकते? ऐसा सोच के देखो, इस मॉडल की ऐसी क्या मजबूरी है कि ये सीक्वेंशली ये सारे वर्ड्स जनरेट कर रहा है, आपसे, फिर मिलकर, फिर अच्छा, फिर लगा। ऐसा भी तो कोई मॉडल हो सकता है ना जो सीधे एक साथ आपसे मिलकर अच्छा लगा, ये चारों एक साथ पैरेलली जनरेट कर दे। ऐसे मॉडल्स इसलिए नहीं होते बिकॉज आपको वाइल जनरेटिंग अच्छा ये पता होना चाहिए कि आपने अभी तक क्या जनरेट किया है, राइट? आप एक साथ पूरा का पूरा पैराग्राफ जनरेट नहीं कर सकते क्योंकि आगे वाले वर्ड्स पीछे वाले वर्ड्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, राइट? मतलब ये सीक्वेंशियल डेटा है इनहेरेंटली, तो इसको सीक्वेंस में ही जनरेट करना पड़ेगा। You can not just spit out the entire paragraph in one go, and that is why these models have to be autoregressive, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। सो आई रियली होप आपको ये क्यूरियोसिटी <laughs> नहीं आ रही कि भाई व्हाट इफ मैं ऑटो रिग्रेसिव मॉडल ना यूज करूँ और मैं एक साथ सब कुछ जनरेट कर दूँ। वो पॉसिबल ही नहीं है, बिकॉज सीक्वेंशियल डेटा का सबसे फंडामेंटल एस्पेक्ट ही यही है कि आगे वाली चीज पीछे वाली चीज पे डिपेंड करती है। तो जब तक पीछे वाली चीज पहले से नहीं आई होगी तब तक आगे वाली चीज को आप जनरेट कर ही नहीं सकते। And that is why to model such data you need autoregressive models, and that is why transformers is also a autoregressive model. Now असली मजा कहाँ है? असली मजा इस सेंटेंस में है। इस सेंटेंस में एक बहुत मजेदार बात लिखी हुई है कि ट्रांसफॉर्मर का जो डिकोडर है, जहाँ पर एक्चुअली जनरेशन हो रहा है, आउटपुट निकल रहा है, वो ऑटो रिग्रेसिव है, बट सिर्फ इन्फरेंस के टाइम पे, विच इज फाइन। हमने अभी तक जो पढ़ा ऐसा ही होना चाहिए। बट मजेदार बात यह है कि ट्रेनिंग के टाइम पर वो ऑटो रिग्रेसिव नहीं होता। डोंट यू थिंक डिकोडर को दोनों सिचुएशंस में एक जैसा बिहेव करना चाहिए? ट्रेनिंग के टाइम पे भी उसको ऑटो रिग्रेसिव होना चाहिए, इन्फरेंस के टाइम पे भी उसको ऑटो रिग्रेसिव होना चाहिए। But guess what, transformers training के टाइम पे अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं और इन्फरेंस के टाइम पे अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं। और ये जो डिफरेंस इन बिहेवियर है, इसके पीछे का रीजन अगर मैं आपको एक वर्ड में बता पाऊँ तो वो वर्ड है मास्क्ड Self Attention, जो हमारे आज के वीडियो का टॉपिक है। अगर आप ये समझ गए तो फिर आप समझ जाओगे इस सेंटेंस को, और इसीलिए अब हम मूव करते हैं मास्क्ड Self Attention समझने की तरफ। ठीक है, तो आई रियली होप अभी तक जो बिल्डअप है वीडियो का वो आपको पसंद आ रहा है। आपके अंदर मैंने थोड़ी सी क्यूरियोसिटी स्पार्क कर दी है और अब आपको आंसर चाहिए। सो अगर आंसर चाहिए तो फिर आगे बढ़ते हैं वीडियो में। सो गाइज, नाउ दैट आपको ये बात समझ में आ गई कि सीक टू सीक मॉडल्स को, अ, ऑटो रिग्रेसिव होने की क्यों ज़रूरत पड़ी, और साथ ही साथ आपने ये सेंटेंस भी काफ़ी बार देख लिया, तो now this is a good time कि मैं आपको लॉजिकली ये प्रूव करके दिखाऊं कि ये सेंटेंस सही है।
राइट। फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं इस सेंटेंस में क्या लिखा हुआ है कि जो Transformer का डिकोडर होता है वो इन्फरेंस के टाइम पे तो ऑटो रिग्रेसिव होता है, बट ट्रेनिंग के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव नहीं होता है। ये सेंटेंस अब मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा कि सही है, ठीक है। और प्रूव करने के लिए मैं थोड़ा सा एक अलग तरीका यूज करूंगा। What I will do is कि मैं पहले ये मान के चलूंगा कि Transformer का जो डिकोडर होता है वो इन्फरेंस के टाइम पे तो ऑटो रिग्रेसिव होता ही है। मैं ये भी मान के चलूंगा कि Transformer का जो डिकोडर है वो ट्रेनिंग के टाइम पे भी ऑटो रिग्रेसिव होता है, ठीक है। मैं इस पूरे डिस्कशन की शुरुआत यहां से करना चाहता हूं कि मैं ये मानूंगा कि दोनों ही स्टेजेस में, इन्फरेंस एंड ट्रेनिंग, दोनों ही स्टेजेस में Transformer का डिकोडर इज ऑटो रिग्रेसिव, ठीक है। और इस डिस्कशन को कैरी आउट करने के लिए मैं एक sentence, in fact what I will do is मैं एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट लेके आगे बढ़ना चाहता हूँ। सो मेरे पास ये, जस्ट वन सेकेंड, सो हमारा जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो है मशीन ट्रांसलेशन का। थोड़ी देर के लिए मान लो कि हमें एक Deep Learning मॉडल बिल्ड करना है जो मशीन ट्रांसलेशन करे, उसमें भी बहुत specifically English to Hindi translation करके दे, ठीक है। और ये मॉडल बनाने के लिए हम एक Transformer यूज कर रहे हैं, ये मेरा अजम्पशन है, ठीक है। तो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमने हमारे इस Transformer मॉडल को ट्रेन कर लिया, the training has been done इस डेटा के ऊपर। यहाँ पे फिलहाल तीन ही सेंटेंसेस आपको दिख रहे हैं, बट ऐसा मान लो कि बहुत सारे सेंटेंसेस हैं इस डेटा सेट में। तो हमने इस बहुत बड़े डेटा सेट के ऊपर हमारे Transformer को ट्रेन कर लिया है। Now it is ready for inference. अब मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली कि इन्फरेंस के टाइम पे क्या होगा। सो, मान लो कि इन्फरेंस के टाइम पे मेरे Transformer को किसी ने ये इंग्लिश सेंटेंस दिया, आई एम फाइन, और उसने बोला कि भाई इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके दिखाओ। ये मेरा Transformer मॉडल है, this is the encoder and this is the decoder. ठीक है, तो एनकोडर के बारे में तो शायद आपको पता चल ही गया होगा। यहाँ से आप अपना इंग्लिश सेंटेंस को अंदर भेजोगे। The good part, the good part about transformer encoder is कि ये पैरेलली सारा का सारा इंग्लिश सेंटेंस को प्रोसेस कर सकता है, बिकॉज Self Attention मैकेनिज्म ये यूज करता है। तो मैं यहाँ से आई भेजूंगा, यहाँ से एम भेजूंगा, यहाँ से फाइन भेजूंगा। यहाँ पे एम्बेडिंग्स जनरेट होंगी, पोजिशनल एनकोडिंग अप्लाई होगा, यहाँ पे अंदर एक Multi-head Attention मॉड्यूल होगा, उसके आगे नॉर्मलाइजेशन होगा, उसके आगे फिर एक फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क होगा, उसके आगे फिर से नॉर्मलाइजेशन होगा। और ऐसा करने के बाद, मल्टीपल स्टैक्स से गुजरने के बाद, हमारे पास एंड में for each word in our sentence we will have one vector. I के लिए एक वेक्टर होगा, एम के लिए एक वेक्टर होगा, फाइन के लिए एक वेक्टर होगा। और ये वेक्टर्स को मैं कहाँ भेज दूंगा? मेरे डिकोडर के पास। अब अनफॉर्चुनेटली इस पॉइंट पे हमें पता नहीं है कि डिकोडर के अंदर क्या होता है, बट मोटा-मोटा हमें आइडिया है कि डिकोडर काम कैसे करेगा। वो ऑटो रिग्रेसिव तरीके से काम करेगा। इसका मतलब ये होगा कि वो हर टाइम स्टेप पे एक वर्ड प्रोड्यूस करेगा, प्रेडिक्ट करेगा। उसका स्टार्टिंग होगा इस स्टेज पे जहां पे हम उसको एक स्टार्ट टोकन देंगे। उस स्टार्ट टोकन को देने से और इस एनकोडर के आउटपुट को देने से मेरा डिकोडर मुझे मेरा पहला वर्ड प्रेडिक्ट करके देगा। और मान लेते हैं कि वो पहला वर्ड है मैं, which is fine, right, which is correct. I am fine का मतलब मैं बढ़िया हूं, ठीक है, ये सही ट्रांसलेशन है बाय द वे, मुझे ये निकालना है अपने मॉडल से, तो फिलहाल ये मैं आ गया। अब आपको पता है ऑटो रिग्रेसिव मॉडल कैसे काम करता है। अब उसको सेकेंड टाइम स्टेप पे भी एनकोडर का इनपुट मिला और साथ ही साथ ये जो मैं प्रिडिक्ट हुआ था वो एज इनपुट यहां से गया, ठीक है। और थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पर इस स्टेप में मेरे ट्रांसफॉर्मर ने गलती कर दी और उसने बढ़िया के बदले घटिया आउटपुट कर दिया, ठीक है। ऐसा हो सकता है, राइट, प्रिडिक्शन गलत हो सकता है, गलत प्रिडिक्शन हो गया, जो भी है। हम आगे बढ़ेंगे टाइम स्टेप थ्री पे। टाइम स्टेप थ्री पे फिर से मुझे एनकोडर का ये आउटपुट मिलेगा और साथ ही साथ ये जो घटिया हमारा यहाँ पे आउटपुट आया है वो यहाँ से इनपुट बन के जाएगा। और इस स्टेप पे मुझे जो आउटपुट मिला वो है हूँ, which is the correct output, right. फिर क्या हुआ, अगले टाइम स्टेप पे हम गए जहां पे फिर से एनकोडर का आउटपुट मुझे मिला एज इनपुट, और ये जो हूँ है ये भी मिला, और इसको अंदर भेजने से यहाँ पे मुझे मिला एंड, जिसका मतलब है भाई ट्रांसलेशन बंद करो, हमारा काम हो गया। सो नटशेल में हमारा जो प्रिडिक्शन आया वो है मैं घटिया हूँ इंस्टेड ऑफ मैं बढ़िया हूँ, ठीक है। And this is how inference will be done. Inference इस तरीके से होगा। अब अंदर क्या कैलकुलेशंस चल रही हैं ये हम लोग आगे सीखेंगे, it's not our concern right now. कुछ ना कुछ अंदर हो रहा है, बट मोटा मोटा कुछ ऐसा हो रहा होगा ड्यूरिंग द इन्फरेंस स्टेज अगर मेरा मॉडल ऑटो रिग्रेसिव है। आई थिंक यहाँ तक आप अग्री कर रहे हो। अब एक काम करते हैं, इन्फरेंस तो समझ में आ गया, दो कदम पीछे लेते हैं। मैंने तो आपको बोल दिया बहुत आसानी से कि भाई ये मेरा डेटा सेट है और इस पे मैंने अपने ट्रांसफॉर्मर मॉडल को ट्रेन किया है। दो स्टेप पीछे लेते हैं और ट्रेनिंग प्रोसेस को भी समझते हैं कि ट्रेनिंग कैसे हुई होगी, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इस डेटा सेट को उठाते हैं और इसको नीचे लेके आते हैं सो that ये डिस्कशन का पार्ट बना रहे। सो अब हम क्या कर रहे हैं, दो स्टेप पीछे जा रहे हैं और हमारे ट्रांसफॉर्मर मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं इस डेटा सेट के ऊपर। इन्फरेंस हमने पहले देख लिया, अब हम लोग ट्रेनिंग देख रहे हैं, ठीक है। तो ट्रेनिंग में क्या होगा, हम सबसे पहले सेंटेंस नंबर वन को उठाएँगे और सेंटेंस नंबर वन है हाउ आर यू, और हमें पता है, पहले से पता है कि उसका हिंदी ट्रांसलेशन क्या है, आप कैसे हैं, ठीक है। तो फिर से क्या फंडा रहेगा, आप अपना इंग्लिश सेंटेंस यहाँ से अपने एनकोडर में भेजोगे, यहाँ पे आप हाउ भेजोगे, यहाँ पे आप आर भेजोगे, यहाँ पे आप यू भेजोगे, यहाँ पे वही सारे कैलकुलेशंस चलेंगे और यहाँ से आपका एनकोडर आपको आउटपुट देगा, ठीक है। अब यही आउटपुट आप उठा करके डिकोडर में भेजोगे। अगेन मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगा कि यहाँ पर हमारा जो अजम्पशन है वो ये है कि आ, हम ऑटो रिग्रेसिव मॉडल के ऊपर काम कर रहे हैं, सो ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी सब कुछ सीक्वेंशियली होना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टाइम स्टेप पे हम यहाँ पे फिर से स्टार्ट टोकन भेजेंगे टू टेल द डिकोडर कि भाई अपना काम स्टार्ट करो, ट्रांसलेशन चालू करो। अब based on this input provided by the encoder and this start token, अंदर डिकोडर के कुछ कैलकुलेशंस चली और उसने आउटपुट में मुझे दिया तुम, इंस्टेड ऑफ आप, होना चाहिए था आप, उसने मुझे दिया तुम।
Now this is wrong, तुम नहीं आना चाहिए था, आप आना चाहिए था। तो यहाँ पर अब कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे हम लोग टाइम स्टेप टू पे। लेकिन टाइम स्टेप टू पे अब एक चेंज है। चेंज क्या है, मैंने आपको बहुत पहले पढ़ाया था कि ट्रेनिंग के टाइम पे आप एक कॉन्सेप्ट यूज करते हो जिसको हम टीचर फोर्सिंग बोलते हैं, which means कि यहाँ पर आपका डिकोडर सही आउटपुट दिया हो या गलत आउटपुट दिया हो, it does not matter. Training के टाइम पे आप अगले स्टेप में जो इनपुट भेजोगे वो डेटा से उठाकर जो सही चीज है वही भेजोगे। इसका मतलब ये हुआ कि तुम यहाँ पर गलत वर्ड था तो आप यहाँ पे तुम नहीं भेजोगे, आप यहाँ पे इंस्टेड आप भेजोगे, क्योंकि आप डेटा में सही वर्ड है। ठीक है, आपने यहाँ से आप भेजा और आपके एनकोडर का आउटपुट को भेजा, अंदर प्रोसेसिंग हुई और यहाँ पे प्रिंट हुआ कैसे, जो कि सही है। तो कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे सही आ रहा है गलत आ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप हमेशा डेटा से उठाओगे। हालांकि इस केस में सही था तो आपने यहाँ से कैसे भेज दिया और कैसे भेजने पे यहाँ पर आउटपुट आया थे, विच इज अगेन रॉन्ग। कोई फर्क नहीं पड़ता, हम अगले स्टेप में थे ना भेज करके डेटा में जो है वो भेज रहे हैं, हमने भेजा है और इससे मुझे मिला एंड और मेरा ट्रांसलेशन का प्रोसेस बंद हो गया। सो, हुआ क्या कि आउटपुट आना चाहिए था आप कैसे हैं, बट मेरा आउटपुट क्या आया, तुम कैसे थे। कोई बात नहीं, गलतियां तो होंगी। आपको क्या करना है, अब इन दोनों के बीच में एक लॉस फंक्शन लगा करके ऑप्टिमाइज करना है, बैक प्रोपगेशन लगाना है और वेट्स को अपडेट करना है, यही होता है। फिर आप अगले वाले रो पे जाओगे और ये प्रोसेस रिपीट करोगे। बट जो मेन चीज यहाँ पर हुई वो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, और वो ये है कि हमारा जो ट्रेनिंग प्रोसेस था वो भी ऑटो रिग्रेसिव था, which means यहाँ पर टाइम स्टेप्स इन्वॉल्व थे, which means कि ये सारा का सारा प्रोसेस सीक्वेंशियल था। सो, मैंने अभी जस्ट आपको ये करके दिखाया कि ट्रांसफॉर्मर का डिकोडर भी मैंने इन्फरेंस के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव रखा और ट्रेनिंग के टाइम पे भी ऑटो रिग्रेसिव रखा। अब I really want कि इस पॉइंट पे आप एक बार वीडियो को पॉज करो और ज़रा सोचो कि ट्रेनिंग प्रोसेस को ऑटो रिग्रेसिव बनाने से क्या कोई नुकसान हुआ है, क्या कोई प्रॉब्लम आई है?
आई होप आप समझ पा रहे हो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम इंट्रोड्यूस हो गई है। अगर आप इस ट्रेनिंग प्रोसेस को ऑटो रिग्रेसिव बना देते हो तो आपका ट्रेनिंग बहुत स्लो हो जाएगा। क्यों? मैं आपको बताता हूं। आप जस्ट सोच के देखो कि इस एक सिंगल ट्रेनिंग एग्जाम्पल को या एक सिंगल रो को प्रोसेस करने के लिए आपने डिकोडर के अंदर वाले ऑपरेशंस कितनी बार चलाए? Four times, right? Four times आपने इसलिए चलाए बिकॉज यहाँ पर तीन वर्ड्स हैं आपके सेंटेंस में। नाउ इमेजिन ये एक सिंगल छोटा सेंटेंस के बदले एक पूरा पैराग्राफ होता तीन सौ वर्ड्स का, तो आप ये पूरी चीज तीन सौ एक बार कर रहे होते। मतलब डिकोडर के अंदर जो भी है, जो भी ऑपरेशंस हो रहे हैं, बहुत सारे ऑपरेशंस है बाय द वे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो बहुत सारे ऑपरेशंस हैं, ये सारे ऑपरेशंस आप तीन सौ एक बार कर रहे होते हैं और ये सिर्फ एक रो है by the way. What if आपके डेटा सेट में एक लाख रो होते? नाउ यू कैन इमेजिन कि ये सीक्वेंशियल फ्लो चलाने से आपका ट्रेनिंग प्रोसेस पूरी तरीके से सीक्वेंशियल हो गया है, which means for each word in your output data आपके डिकोडर के अंदर का हर ऑपरेशन एक बार एग्जीक्यूट होगा। This is very very slow. अब आई नो आपके दिमाग में क्या आ रहा है, आपके दिमाग में ये आ रहा है कि सर बट हम क्या कर सकते हैं, ये तो मजबूरी है ना, ये तो मजबूरी है कि हम सीक्वेंशियली एग्जीक्यूट करें बिकॉज हमें सीक्वेंशियल डेटा आउटपुट करना है, तो फिर वहां पे तो ऑटो रिग्रेसिव रखना ही एक ऑप्शन है। मेरा आंसर होगा yes and no. Let me explain. अगर आप इन्फरेंस की बात करो तो आपके पास सच में मजबूरी है कि आपको सीक्वेंशियल जाना पड़ेगा। क्यों? सोच के देखो, आप जब टाइम स्टेप टू पे हो तो यहां से आप क्या इनपुट भेज रहे हो? वो जो आपको पिछले टाइम स्टेप में आउटपुट मिला था। अगर आप इस टाइम स्टेप पे हो तो आपका इनपुट क्या है? जो आपके पिछले टाइम स्टेप का आउटपुट है। तो मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, मुझे पिछला वाला चला के देखना ही पड़ेगा और जो आउटपुट मुझे यहां मिल रहा है उसी को तो मैं आगे भेज सकता हूं, इसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। And that is why inference के टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव होना आपकी मजबूरी है। बट गेस व्हाट, ट्रेनिंग में ऐसी कोई मजबूरी नहीं है। ध्यान से देखो, आप सेकंड स्टेप पे यहाँ पे क्या भेज रहे हो आप, जबकि आपका यहाँ पर आउटपुट क्या आया था, तुम। आप यहाँ पे क्या भेज रहे हो, कैसे? इट डज नॉट मैटर पिछले टाइम स्टेप पे कैसे आया या क्या आया या क्यों आया, आप हर अगले टाइम स्टेप पे इनपुट में एक ऐसी चीज भेज रहे हो जो आपके डेटा सेट में ऑलरेडी प्रेजेंट है। What I am trying to say is कि बिकॉज ऑफ टीचर फोर्सिंग आपके ऊपर ये प्रेशर है ही नहीं कि आप यहाँ इनपुट में इस टाइम स्टेप में वो चीज भेजो जो आपके पिछले टाइम स्टेप का आउटपुट है। आई रियली होप आपको ये बात समझ में आ रही है। बिकॉज ऑफ टीचर फोर्सिंग ये जो कंस्ट्रेंट था हमारे सिस्टम में कि भाई पिछले टाइम स्टेप का आउटपुट ही अगले टाइम स्टेप का इनपुट होगा, वो रहा ही नहीं। पिछले टाइम स्टेप में कुछ भी आए, आपका इस टाइम स्टेप का इनपुट हमेशा डेटा सेट से डिसाइड हो रहा है। एंड गेस व्हाट, ये डेटा सेट तो आपके पास हमेशा से है, तो फिर वेट क्यों करना है? मतलब ये है कि ये आप वर्ड, ये कैसे वर्ड और ये है वर्ड, इनफैक्ट ये स्टार्ट वर्ड, ये चारों तो मेरे पास हमेशा से हैं। तो ये चारों स्टेप्स को मैं पैरेलली भी तो एग्जीक्यूट कर सकता हूँ, क्योंकि ये जो अंदर कैलकुलेशंस चल रही हैं ये तो पैरेलली एग्जीक्यूट हो ही सकती हैं। So basically time step basis का कोई डिपेंडेंसी रहा नहीं ट्रेनिंग में, और असली ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर में यही होता है। वो इस पूरे प्रोसेस को इस तरीके से ऑप्टिमाइज करते हैं कि ड्यूरिंग द ट्रेनिंग प्रोसेस आपका ट्रांसफॉर्मर का decoder is non autoregressive. Now I really hope आपको ये सेंटेंस समझ में आ रहा है। ऑटो रिग्रेसिव होता है इन्फरेंस टाइम पे क्योंकि वो मजबूरी है, बट ट्रेनिंग टाइम पे ऑटो रिग्रेसिव नहीं होता, सब कुछ पैरेलली प्रोसेस होता है, और पैरेलली प्रोसेस होने की वजह से ट्रेनिंग का जो स्पीड है वो बहुत फास्ट हो जाता है। आई होप आपको ये बात अभी तक समझ में आ रही है। तो अब हमारा आगे का डिस्कशन इस चीज़ पे होगा कि कैसे हम इस प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो को सॉल्व करेंगे, कैसे हम यहाँ पे पैरेलल एग्जीक्यूशन लाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब गाइज हमने बहुत आराम से ये तो बोल दिया कि हमें ऑटो रिग्रेसिव के बदले नॉन ऑटो रिग्रेसिव तरीके से डिकोडर को ट्रेन करना चाहिए और पैरेलल तरीके से ट्रेनिंग होनी चाहिए। बट गेस व्हाट, ये उतना आसान नहीं है, और मैं आपको समझाता हूँ कि ये इतना आसान क्यों नहीं है। अब ये समझने के लिए एक काम करते हैं। अभी तक तो हम ये मान के चल रहे थे कि डिकोडर के अंदर कुछ कुछ होता है, हमें नहीं पता आ, अंदर क्या कैलकुलेशंस चलती हैं। एक काम करते हैं, थोड़ा सा ना डिकोडर को देखते हैं कि इसके अंदर है क्या। क्लियरली यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग ब्लॉक्स हैं। मैं आपकी मुलाकात करवाना चाहता हूँ इस फर्स्ट ब्लॉक से। ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। डिकोडर के अंदर जो फर्स्ट ब्लॉक है उसका नाम है मास्क्ड मल्टी हेड अटेंशन। अब मैं चाहूंगा कि आप थोड़ी देर के लिए मास्क को भूल जाओ।
क्योंकि हमें नहीं पता मास्क क्या है, बट हमें Multi-head Attention तो पता है, ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था एनकोडर में। और अगर मैं थोड़ा और सिंप्लीफाई करना चाहूँ इस डिस्कशन को, तो what I can do is I can actually call multi-head attention self attention, because after all multi-head attention होता क्या है, मल्टीपल सेल्फ अटेंशंस, राइट? अगर हम सिर्फ एक हेड यूज कर रहे होते तो हमारा multi-head attention is equal to self attention. तो एक काम करते हैं, just to simplify our discussion, हम मान लेते हैं कि डिकोडर के अंदर जो पहला ब्लॉक आपको दिखाई देता है वो Self Attention ब्लॉक है, और आपको अब क्या करना है, इस फर्स्ट रो को ट्रेनिंग के दौरान इस Self Attention ब्लॉक में भेजना है। सो इन शॉर्ट, ये जो आपके तीन वर्ड्स हैं, आप कैसे हैं, ये तीनों एक साथ इस Self Attention ब्लॉक में घुसेंगे। अब I know आपके दिमाग में सब क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि डायरेक्टली हिंदी के वर्ड्स कैसे जा सकते हैं Self Attention में। I know, वैलिड बात है, डायरेक्टली नहीं जाएगा, हमारे पास एम्बेडिंग का फीचर है। आप क्या करोगे, आप पहले इन तीनों वर्ड्स को लोगे, मैं थोड़ा यहाँ पे डिटेल में लिखता हूँ, आप इन तीनों वर्ड्स को लोगे, आप कैसे हैं, ये तीन वर्ड्स को आपने लिया और आपने इन तीनों को पहले भेजा एम्बेडिंग लेयर में, और एम्बेडिंग लेयर ने क्या किया, इन तीनों वर्ड्स के लिए एक एक एम्बेडिंग क्रिएट किया। एम्बेडिंग मतलब वेक्टर क्रिएट किया। यहाँ पे आपके पास आपका एम्बेडिंग है, यहाँ पे आपके पास कैसे का एम्बेडिंग है, और यहाँ पे आपके पास है का एम्बेडिंग है। ठीक है, अब इन एम्बेडिंग्स को आप भेजोगे कहाँ पर, Self Attention के अंदर। अब I want कि आप थोड़ा पीछे जाओ इस प्लेलिस्ट में और याद करने की कोशिश करो कि जब मैं आपको व्हाट इज Self Attention पढ़ा रहा था तो मैंने आपको सबसे सिंपल क्या डिस्क्रिप्शन दिया था Self Attention का। सो अगर आपको याद होगा, मैंने आपको बोला था कि Self Attention एक ऐसा ब्लॉक होता है, Self Attention एक ऐसा ब्लॉक होता है जहाँ पर जब आप किसी पर्टिकुलर वर्ड का एम्बेडिंग भेजते हो तो ये Self Attention क्या करता है, उस एम्बेडिंग से कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करता है, उसी वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करता है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था, अगर आपको याद हो। हमारे पास दो सेंटेंसेस थे, एक था रिवर बैंक और एक था मनी बैंक।
मैंने आपको बताया था कि जब आप इन तीनों वर्ड्स का एम्बेडिंग निकालोगे, रिवर का एम्बेडिंग निकालोगे, मनी का एम्बेडिंग निकालोगे और बैंक का एम्बेडिंग निकालोगे, तो आप ये बात रियलाइज करोगे कि बैंक का एम्बेडिंग और इस बैंक का एम्बेडिंग सेम है, जो कि होना नहीं चाहिए बिकॉज ये दोनों वर्ड्स अलग सेंटेंस में अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहे हैं। पहले सेंटेंस में बैंक का मतलब एक जगह है, किनारा, और दूसरे सेंटेंस में बैंक का मतलब एक इंस्टीट्यूशन है जहां पर आप पैसे जमा करते हो। तो होता क्या है कि जब आप यहाँ पे रिवर का एम्बेडिंग भेजोगे और यहाँ पे आप बैंक का एम्बेडिंग भेजोगे, तो इस तरफ आपको रिवर का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिलेगा और इस तरफ आपको बैंक का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिलेगा। और ये जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग या फिर इसको वेक्टर बुला सकते हैं, ये जो वेक्टर होगा वो इस बात को कंसिडर करेगा कि वो रिवर के साथ यूज हो रहा है। सिमिलरली आप अगर मनी को भेजोगे, एज इन मनी के एम्बेडिंग वेक्टर को भेजोगे और यहाँ से बैंक के एम्बेडिंग वेक्टर को भेजोगे, तो यहाँ पे आपको मनी का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिलेगा और यहाँ पे आपको बैंक का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिलेगा। और यहाँ पे जो बैंक का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग या वेक्टर है वो इस बात को कंसिडर करेगा कि वो मनी के साथ एग्जिस्ट कर रहा है, विच मीन्स कि बैंक का ये कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग और बैंक का ये कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ये दोनों अलग होंगे। और यही काम करता है आपका Self Attention ब्लॉक। अब अगर आप बात करो इस सिचुएशन की जहां पर आप क्या कर रहे हो कि आपके पास एक Self Attention ब्लॉक है और वहां से आप तीन वर्ड्स आप, कैसे और है, इन तीनों वर्ड्स का जब आप एम्बेडिंग भेज रहे हो तो ये Self Attention ब्लॉक क्या करेगा, इन तीनों वर्ड्स के लिए कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करेगा, राइट। और ये तीनों के तीनों कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स ये कंसिडर करेंगे कि वो पर्टिकुलर वर्ड किन दूसरे वर्ड्स के साथ एग्जिस्ट कर रहा है। मतलब जब आपका कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट होगा तो वो ये कंसिडर करेगा कि वो कैसे और है के साथ यूज हो रहा है। जब आप कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करोगे तो वो इस बात को कंसिडर करेगा कि वो आप और है के साथ एग्जिस्ट कर रहा है। जब आप है का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करोगे तो वो इस बात को कंसिडर करेगा कि वो आप और कैसे के साथ यूज हो रहा है। आई होप आपको यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो इन अ वे मैंने आपको ये दिखाया था उस पुराने वीडियो में कि कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग को आप मैथमेटिकली एक तरीके से परसीव कर सकते हो। जैसे कि आप ये लिख सकते हो कि आपका कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ऐसा आ सकता है जैसे कि वो पॉइंट एट टाइम्स आपकी एम्बेडिंग से मिलके बना है, पॉइंट वन टाइम्स कैसे की एम्बेडिंग से मिलके बना है और पॉइंट वन टाइम्स है की एम्बेडिंग से मिलके बना है।
सिमिलरली आप ऐसा परसीव कर सकते हो, ऑब्वियसली ये एग्जाम्पल नंबर्स हैं, कि कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग 0.15% आपकी एम्बेडिंग से मिलके बना है, 0.75% खुद कैसे की एम्बेडिंग से मिलके बना है और 0.1% है की एम्बेडिंग से मिलके बना है। एंड सिमिलरली है का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग 0.1 टाइम्स आपकी एम्बेडिंग से मिलके बना है, 0.2 टाइम्स कैसे की एम्बेडिंग से मिलके बना है और 0.7 टाइम्स खुद है की एम्बेडिंग से मिलके बना है। This is what self attention does. अब आप सोच रहे होगे कि मैंने इतने डिटेल में आपको ऑलरेडी Self Attention पढ़ा रखा है, फिर मैं ये दोबारा रिपीट क्यों कर रहा हूँ? मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूँ because बहुत डीप लेवल पे जा कर के मैं आपके दिमाग में एक पॉइंट बिठाना चाहता हूँ कि आप कितनी बड़ी गलती कर रहे हो, आप कितनी बड़ी गलती कर रहे हो इन सारे वर्ड्स को पैरेलली भेज के। क्योंकि सोच के देखो आपने अभी क्या किया, आपने जस्ट आपका जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग है उसको रिप्रेजेंट किया विद द हेल्प ऑफ आपके एम्बेडिंग के साथ, कैसे की एम्बेडिंग के साथ और है की एम्बेडिंग के साथ। अब आप बोलोगे इसमें क्या गलत है, तो I would say कि यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जब आपने ये सेंटेंस लिखना शुरू किया होगा तो और आपने सिर्फ आप लिखा होगा, तो इस पॉइंट पे सिर्फ आप है, कैसे नहीं है, है नहीं है, ठीक है। बट आपका ये इक्वेशन क्या डिमांड कर रहा है कि आपको रिप्रेजेंट करने के लिए उसको 0.8 टाइम्स आप चाहिए, 0.1 टाइम्स कैसे चाहिए जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करता, और 0.1 टाइम्स है चाहिए। सिमिलरली आपने सेंटेंस में अगला वर्ड जैसे ही ऐड किया होगा कैसे, तो अब आप कैसे को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या डिमांड कर रहे हो कि भाई कैसे 15% आपसे मिलके बनेगा, 75% कैसे से मिलके बनेगा और 10% है से मिलके बनेगा। है बाय द वे अभी पिक्चर में आया भी नहीं है। और फाइनली जब आप है लिख दोगे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि है के टाइम पे ये तीनों चीजें एग्जिस्ट करती हैं, तो ये अपना काम कर सकता है। 10% आपसे मिलके बना है, 20% कैसे से मिलके बना है, 70% है से मिलके बना है। बट इसमें और इसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि आपका जो करंट टोकन का वैल्यू है इसको डिराइव करने के लिए या कैलकुलेट करने के लिए आप फ्यूचर टोकन की वैल्यूज को यूज कर रहे हो, which is unfair.
डोंट यू थिंक ये ट्रेनिंग के टाइम पे तो आप कर सकते हो बिकॉज आपके पास डेटा सेट अवेलेबल है, आपके पास आउटपुट सेंटेंस अवेलेबल है, बट ये काम आप प्रिडिक्शन के टाइम पे, इन्फरेंस के टाइम पे नहीं कर सकते। बिकॉज गेस व्हाट, आपने जस्ट अभी आप प्रिंट किया है, तो आपको क्या पता अगला सेंटेंस में कैसे आएगा, है आएगा या कुछ और आएगा। तो फिर आप ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन सॉल्व ही कैसे कर पाओगे या इसका वैल्यू निकाल ही कैसे पाओगे? आप फ्यूचर की चीज़ें नहीं जानते हो तो आप फ्यूचर की वैल्यूज़ को यूज़ नहीं कर सकते, बट आप ट्रेनिंग में ऐसा कर रहे हो, एंड दैट इज़ वाई ये गलत है। Machine Learning में आप कभी भी ऐसा कोई काम नहीं करते जहाँ पे आप ट्रेनिंग में तो कुछ कर सकते हो बट वो सेम काम प्रेडिक्शन में नहीं कर सकते। एसेंशियली अगर मैं बोलूँ एक हार्ड डिफिकल्ट वर्ड, तो आई वुड से कि आप चीटिंग कर रहे हो, आप अपने मॉडल से चीटिंग करवा रहे हो, आप उसको पहले से बता दे रहे हो कि आगे भाई क्या वर्ड है। तो there is a good chance कि आपका ये मॉडल ट्रेनिंग डेटा पे अच्छे रिजल्ट्स देगा, बट जब वो रियल वर्ल्ड डेटा पे जाके प्रेडिक्शन करने जाएगा तो उसका रिजल्ट्स बहुत ख़राब आएंगे। अगर आपने एक बहुत फेमस टर्म सुना है तो ये जो एग्जाम्पल है ये डेटा लीकेज का एग्जाम्पल है। आपके मॉडल के पास ट्रेनिंग के टाइम पे कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो नहीं होनी चाहिए, वो चीज़ उसके पास प्रिडिक्शन के टाइम पे नहीं रहेगा। This is a case of serious data leakage. So ये वो प्रॉब्लम है जो मैं आपको बताना चाहता था जब आप पैरेलल अप्रोच यूज़ करते हो। सो नाउ <laughs> हम फंस चुके हैं। Let me summarise your situation. आपकी सिचुएशन ये है कि आपने जब ऑटो रिग्रेसिव अप्रोच लिया, by the way, by the way going back to the discussion, ये डेटा लीकेज का प्रॉब्लम नहीं होता अगर आप चुपचाप से ऑटो रिग्रेसिव तरीके से ट्रेनिंग कराते सीक्वेंस में। सोच के देखो, आपके पास सिर्फ आप होता तो आप आपके बेसिस पे सारा कैलकुलेशन करते, जब आप और कैसे आ जाता तो आप और कैसे के बेसिस पे सारा कैलकुलेशन करते, जब आप कैसे और है आ जाता तो इन तीनों के बेसिस पे कैलकुलेशन करते। ये डेटा लीकेज की प्रॉब्लम होती ही नहीं। So in short let me summarise कि आप कहाँ फंसे हो। आप जब ऑटो रिग्रेसिव ट्रेनिंग कराने निकले तो सब अच्छा था, अच्छे से चीज़ें चल रही थी, डेटा लीकेज नहीं था। I should say no data leakage. But problem क्या हो रही थी कि जो ट्रेनिंग है वो स्लो हो जा रही थी, इनफैक्ट बहुत स्लो हो जा रही थी। और जब आपने सोचा कि यार एक काम करते हैं, नॉन ऑटो रिग्रेसिव तरीके से ट्रेन करते हैं, सारे टोकन्स को पैरेलली भेजेंगे, एक साथ सब कुछ प्रिडिक्ट करेंगे, तो ट्रेनिंग तो भाई आपकी फास्ट हो गई, काफ़ी फास्ट हो गई, बिकॉज आप बैचेस में डेटा भेज रहे हो। बट एक नई प्रॉब्लम आ गई और वो है डेटा लीकेज की।
आपके करेंट टोकन्स आपके फ्यूचर टोकन्स की वैल्यू देख पा रहे हैं, विच इज़ अनफेयर। प्रिडिक्शन के टाइम पे ये नहीं मिलने का, मिलेगा, राइट। सो नटशेल में इधर कुआँ उधर खाई, इस सिचुएशन में आप फंस चुके हो। और अब इस दुविधा को कैसे सॉल्व करें, ये बहुत बड़ा सवाल बन चुका है। क्या ये पॉसिबल भी है? अगर मैं सीक्वेंशियल करने की कोशिश कर रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम आ रही है, अगर मैं पैरेलल करने की कोशिश कर रहा हूँ तो दूसरी प्रॉब्लम आ रही है। क्या कोई ऐसा स्मार्ट तरीका है जिससे हम बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स निकाल पाएँ? The answer is yes, the answer is yes. But उसके लिए आपको Self Attention के हाउ में घुसना पड़ेगा, उसके अंदर की सारी कैलकुलेशंस को एक बार रिविजिट करना पड़ेगा, बिकॉज वहीं पे आंसर छुपा है। So I am pretty sure अब आप काफ़ी एक्साइटेड हो, आगे बढ़ते हैं। तो चलो गाइज, एक बार फिर से Self Attention का जो वर्किंग है वो समझते हैं। अ, और ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं बिकॉज इसके डिटेल्स में ही हमारा आंसर छुपा हुआ है, ठीक है। So let's see Self Attention कैसे काम करता है। सो हमारे पास हमारा आउटपुट सेंटेंस है, आप कैसे हैं, और हमें इन तीनों वर्ड्स को एक साथ Self Attention मॉड्यूल में भेजना है। बट वो करने के पहले हमें इन तीनों का एम्बेडिंग्स कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम वो करेंगे। यहाँ पर ये जो येलो कलर का बॉक्स है, इसमें हमने हर वर्ड का एम्बेडिंग कैलकुलेट करके रखा है। ये आपका एम्बेडिंग है, ये कैसे का एम्बेडिंग है और ये है का एम्बेडिंग है। अब आपको क्या करना होता है कि Self Attention ब्लॉक के अंदर घुसना होता है, और Self Attention ब्लॉक के अंदर आपको सबसे पहले तीन मैट्रिसेस मिलते हैं, इनको हम वेट मैट्रिसेस बुलाते हैं, ठीक है। एक का नाम होता है डब्ल्यू क्यू, एक का नाम होता है डब्ल्यू के और दूसरे का, तीसरे का नाम होता है डब्ल्यू वी। अब आपको क्या करना होता है, अपने हर वर्ड की एम्बेडिंग को इन तीनों वेट मैट्रिसेस के साथ डॉट प्रोडक्ट कराना होता है, ठीक है। सो यहाँ पे डायग्राम देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये ग्रीन मैट्रिक्स, ये ग्रीन मैट्रिक्स और ये ग्रीन मैट्रिक्स सेम है, एग्जैक्टली सेम। ये पिंक, ये पिंक और ये पिंक एग्जैक्टली सेम है। ये ब्लू, ये ब्लू और ये ब्लू एग्जैक्टली सेम है। हम क्या कर रहे हैं, हर वर्ड की एम्बेडिंग को उठा, उठा रहे हैं और तीनों वेट मैट्रिसेस के साथ डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं। इससे हमें हर वर्ड के एम्बेडिंग के लिए तीन नए वेक्टर्स मिल रहे हैं। You can see that. So जब हमने आपकी एम्बेडिंग को इन तीनों मैट्रिसेस के साथ डॉट प्रोडक्ट किया तो हमें तीन नए वेक्टर्स मिले, क्यू आप, के आप, वी आप। ये वही फेमस वेक्टर्स हैं जिनको हम क्वेरी की और वैल्यू वेक्टर्स पे लाते हैं। So basically for every word of my sentence I will get three new vectors. Her word का खुद का क्वेरी वेक्टर होगा, हर वर्ड का खुद का की वेक्टर होगा, हर वर्ड का खुद का वैल्यू वेक्टर होगा। सो इस स्टेज में हमने वो सारे वेक्टर्स कैलकुलेट कर लिए। अब एक काम करते हैं, थोड़ा सहूलियत के लिए एक काम कर सकते हैं हम कि जो सारे के सारे क्वेरी वेक्टर्स हैं उनको हम स्टैकअप करके एक मैट्रिक्स बना सकते हैं और we can call this matrix the query matrix. इसमें हमारे हर वर्ड के क्वेरी वेक्टर्स का काइंड ऑफ हमने कॉम्बिनेशन बना दिया। सिमिलरली हम सारे के सारे की वेक्टर्स को उठा करके की मैट्रिक्स बना सकते हैं और सारे के सारे वैल्यू वेक्टर्स को उठा करके वैल्यू मैट्रिक्स बना सकते हैं। ऐसा करने से बस ये फायदा होगा कि आप मैट्रिक्स ऑपरेशन एक साथ कर पाओगे rather than doing individual operation on all the words. अब यहाँ से मेन काम शुरू होता है Self Attention का। सबसे पहली चीज़ आप क्या करते हो कि आप क्वेरी और की मैट्रिक्स के बीच में डॉट प्रोडक्ट कराते हो और इससे आपको एक नया मैट्रिक्स मिलता है और इस नए मैट्रिक्स में हर value represents the attention score, right? So this light yellow matrix is very important because this contains your attention scores. अब आप क्या करते हो, इन attention scores को स्केल करते हो। बेसिकली इसके हर आइटम को आप डिवाइड मारते हो इस नंबर से, 1 divided by square root of D K, where D K is the dimensionality of the vector. Again सब कुछ आपको पता है। इससे आपको ये नया मैट्रिक्स मिलता है, येलो कलर का मैट्रिक्स। अब इसके ऊपर आप सॉफ्ट मैक्स ऑपरेशन चलाते हो जिससे आपको फाइनली वो नंबर्स मिलते हैं जिनको यूज करके आप कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स कैलकुलेट करोगे। कैसे? बहुत सिंपल है। अब आप क्या करते हो, आप अपने वेट्स को उठाते हो और इन वेट्स को आप वैल्यू वेक्टर्स के साथ मल्टीप्लाई करते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग आपको कैलकुलेट करना है, कैसे कैलकुलेट करोगे? बहुत सिंपल है। आप इस मैट्रिक्स का फर्स्ट वेट उठाओगे डब्ल्यू वन वन और उसको मल्टीप्लाई कर दोगे आपके वैल्यू वेक्टर के साथ वी आप। फिर आप इसी मैट्रिक्स का सेकंड आइटम उठाओगे डब्ल्यू वन टू और इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे कैसे के वैल्यू वेक्टर के साथ। फिर आप इसी का थर्ड आइटम उठाओगे डब्ल्यू वन थ्री और इसको मल्टीप्लाई कर दोगे है के वैल्यू वेक्टर के साथ। और इन तीनों को जब आप ऐड करोगे तो आपको मिल जाएगा आपका कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग। सिमिलरली आपको कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करना है, आप ये वाला आइटम उठाओगे और इसको मल्टीप्लाई कर दोगे वी आपके साथ।
फिर ये वाला आइटम उठाओगे, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे वी कैसे के साथ। फिर आप ये वाला आइटम उठाओगे, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे वी है के साथ, और फिर इन तीनों को ऐड कर दोगे। इससे आपको मिलेगा कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग। और बिल्कुल सेम तरीके से आप नीचे वाले रोज के सारे नंबर्स को उठाओगे और मल्टीप्लिकेशन करते जाओगे और आपको आपका है वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिल जाएगा। So this is the entire process of self attention and trust me, ये मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ाया है। नाउ कम्स द मोमेंट, हमें क्या नहीं चाहिए, ध्यान से देखो, यहां पर आपका आंसर छुपा है। हमें आपका कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करते वक्त ये वाला कंट्रीब्यूशन नहीं चाहिए, प्लस ये वाला कंट्रीब्यूशन नहीं चाहिए, बिकॉज जब आप आप की बात कर रहे हो तो कैसे और है पिक्चर में नहीं आया था। सिमिलरली जब आप कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट कर रहे हो तब आपको ये वाला कंपोनेंट पिक्चर में नहीं चाहिए, बिकॉज जब कैसे आया था तब है पिक्चर में नहीं था। सो इन अ वे मुझे किसी तरीके से इसको जीरो करना है, इसको जीरो करना है और इसको जीरो करना है। अब जीरो करने के तरीके बहुत ज़्यादा नहीं है यहाँ पे, बहुत सिंपल ऑब्जर्वेशन है कि किसी तरीके से अगर आप W one two, W one three और डब्ल्यू टू थ्री को ज़ीरो कर दो तो ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें ज़ीरो हो जाएंगी और फिर आपको बनाने के लिए सिर्फ आपका कंट्रीब्यूशन होगा, कैसे को बनाने के लिए सिर्फ आप और कैसे का कंट्रीब्यूशन होगा, और हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बट सवाल ये उठता है कि हम इन तीनों को ज़ीरो करेंगे कैसे? सो यहीं पर आता है मास्किंग का कॉन्सेप्ट। हम क्या करेंगे, हम इस पूरे के पूरे फ्लो में एक स्टेप और ऐड कर देंगे। ध्यान देना क्या करेंगे हम। सो, हमारे पास ये डॉट प्रोडक्ट से ये वाला मैट्रिक्स आया, विच इज फाइन। उसके बाद हमने स्केलिंग की तो हमें ये येलो कलर का मैट्रिक्स मिला, this one, this is also fine. अब इस स्टेप में आप क्या करोगे, आप बिल्कुल सेम डायमेंशन का एक नया मैट्रिक्स क्रिएट करोगे जिसको आप मास्क बुलाओगे। ध्यान देना इसका शेप एग्जैक्टली वही है जो इस मैट्रिक्स का है, बस हम एक चीज करेंगे कि जो जो जगहों पे हमें जीरो चाहिए था उन जगहों पे हम माइनस इन्फिनिटी ऐड कर देंगे। ठीक है, अब क्या होगा कि जब हम इन दोनों मैट्रिसेस को ऐड करेंगे तो सिंस ये तीन जगहों पे माइनस इन्फिनिटी है तो ऑटोमेटिकली जब एस वन टू ऐड होगा इस माइनस इन्फिनिटी से तो क्या मिलेगा, माइनस इन्फिनिटी। जब ये ऐड होगा माइनस इन्फिनिटी से तो हमें क्या मिलेगा, माइनस इन्फिनिटी, और जब ये ऐड होगा माइनस इन्फिनिटी से तो हमें क्या मिलेगा, माइनस इन्फिनिटी। सिंस बाकी सारी जगहों पे जीरो है तो ये सारी values as it is copy हो जाएंगी।
अब इस मैट्रिक्स के ऊपर हम सॉफ्ट मैक्स लगाएंगे जो हम करते आ रहे थे। अब आपको शायद पता हो या ना पता हो, but softmax of minus infinity is zero, और यहाँ पे आपको ज़ीरो मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको ज़ीरो मिलेगा तो ऑटोमेटिकली ये चीज़ ज़ीरो हो गई, ये चीज़ ज़ीरो हो गई और ये चीज़ ज़ीरो हो गई, और ये पूरी चीज़ के ज़ीरो होने की वजह से ऑटोमेटिकली आपका कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करते वक्त सिर्फ आपका वैल्यू वेक्टर यूज हो रहा है, कैसे का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करते वक्त सिर्फ आप और कैसे का, अ, एम्बेडिंग कैलकुलेट, वैल्यू वेक्टर कैलकुलेट हो रहा है या यूज हो रहा है, और है के लिए तीनों यूज हो रहे हैं। And this is how masking will solve the problem of having not having a autoregressive model yet having a parallel processing. So इस प्रोसेस से क्या हो रहा है, हमें बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स मिल रहे हैं। हम पैरेलली चीज़ों को प्रोसेस कर पा रहे हैं, एक साथ हमने तीनों को भेजा, एक साथ हमारे तीनों के लिए आंसर निकल के आ रहा है। At the same time since हमने मास्किंग कर दी तो करंट टोकन को फ्यूचर टोकन्स की वैल्यू नहीं मिल रही, तो डेटा लीकेज भी नहीं हो रहा। सो इस तरीके से हमने ट्रेनिंग के प्रोसेस में अचीव किया non auto regressive modelling, right. I really hope ये पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन इस लास्ट मोमेंट पे आकर के it's making sense to you, right. अब I will be very honest with you, मुझे लगता है शायद एक घंटे का वीडियो हो चुका होगा। कोई और यूट्यूब चैनल पे शायद ये आपको दस मिनट में समझाया जा सकता था, and I am I am totally okay, कोई सच में ये टॉपिक दस मिनट्स में समझा सकता है, बट मैंने ये समझाने के लिए एक घंटा लिया, और मैंने ये एक घंटा सिर्फ इसलिए लिया बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि अब इस एक घंटे के एक्सप्लेनेशन के बाद आपको ये टॉपिक सिर्फ आता ही नहीं है, बट मुझे ऐसा लगता है कि आप शायद किसी को पकड़ के पढ़ा भी सकते हो। सो उस लेवल का कॉन्फिडेंस और नॉलेज इम्पार्ट करने के लिए मैंने वो एक्स्ट्रा फिफ्टी मिनट्स लिए। आई रियली होप आपको ये अप्रोच पसंद आया। अगर आपको ये अप्रोच पसंद आया please do like this video, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe. We are on a beautiful journey to explain the transformers architecture. We are going slow, I know, but I promise you by the end of this journey आपके पास ट्रांसफॉर्मर्स का बहुत क्लियर पिक्चर होगा, इतना क्लियर कि आप अपने पीयर्स से बहुत बेटर परफॉर्म कर पाओगे अगर आपसे इंटरव्यूज में क्वेश्चंस पूछे गए इस टॉपिक के ऊपर। So I am super excited आगे के वीडियोस के लिए। आई रियली होप आप भी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।